बड़े पैमाने पर रास्टिय जनता दल के स्थापना दिवस की तैयारी चल रही है आपको बता दे कि इस बार नए जोश और नए उमंग के साथ जश्मी यादव जनता के बीच होंगे और इसको लेकर जनता के लिए अपने काड़ी करताओं के लिए क्या कुछ संदेश दिजश्वी यादव की तरफ से दिया गया है यह आपको हम एक एक कर बताएंगे लेकिन पहले आपको बता दे कि इस बार आरजेडी अपना पचीसमा अस्थापना दिवस मना रहा है इसको लेकर कई तरह की तैयारी चल रही है कहा जा रहा है कि इस बार लालु पिशाद यादव भी एक नए रंग और नए उत्साह के साथ अपने काड़ी करता से मिलेंगे उनसे बागचीत करेंगे और कई तरह के एलान आरजेडी के तरफ से किया जाएगा इसको लेकर तिजश्वी यादव पहले से ही बेहद उससाही दिख रहे हैं थे उन्होंने पहले भी इस बात का दावा किया कि तीन महीने के भीतर ये NDA की सरकार बिहार में गिर जाएगी लेकिन इस बीच अब एक बार फिर से तिजश्वी यादव जनता के बीच नए संदेश के साथ पहुँचे है आपको हम एक एक करके वो संदेश तिजश्वी यादव के तरफ से जो दिये गए हैं वो बताने जा रहे हैं लालू जी की थाती पर बिहार की माती पर उपजी एक फसल रास्ट्रिये जनता दल समाजिक नयाय दिलाने का संकल्प हुआ सफल समाज के उत्थान का बल रास्ट्रिये जनता दल बिहार की माती का रंग हमारी आत्मा का रंग तोड़ेंगे हर छल रास्ट्रिय जनता दल हर नफरत पर भारी है लालू जी का संघर्ष जारी है एकता का संसार लिए हम चले मन में बिहार लिए हम है बिहार का दिल हम है देश का बल बिहार के विकास के खातिर सर्वस्व दान करेंगे बलिदान करेंगे सत्ता के दंभी लोगों को मिलकर हम हटाएंगे जनता का शासन लगाएंगे बुढ़ी लाठी का संबल रास्टिय जनता दल बिहार के बुजर्गों की बेहतरीन के लिए हम लगे रहेंगे जी जान से बिहार के युवाओं के सिख्षा और रोजगार के लिए हम उठाते रहेंगे आवाज युवाओं को देगा बेहतर कल रास्ट्रिय जनता दल गडीवी से लड़ेंगे गडीबों की सुनेंगे हर महिला सुरक्षित हो यही हमारा लक्ष है करेगा हर अत्याचार वफल रास्ट्रिय जनता दल बिहार की महिलाओं की सुरक्षा के लिए हम करते रहेंगे प्रयास हर यूवा को रोजगार सक्षम बनाएगा बिहार हम आ रहे हैं सौराज ला रहे हैं अब कोई छल नहीं चलने वाला अब बिहार का सूरज नहीं ढलने वाला किसान को विपती नहीं समपती दिलाएंगे बढ़ रहा है काफिला मजबूत हो रहे हम बिहार के जनजन का बल राजत जैन्दी में पहुच रहा है रास्तिय जन्ता दल तो ये तमाम तरह के संदेश लेकर इस बार तिजश्वी यादव जन्ता के बीच आने वाले हैं जिसमें गरीबी बेरोजगारी महिला सुरक्षा इन तमाम बातों का जिक्र किया गया है एक बार फिर से तिजश्वी यादव ने बेरोजगारी का मुद्दा उठाते हुए कहा है कि अब दियार के युवाओं को हम रोजगार दिलाएंगे इतना ही नहीं महिला सुरक्षा की बात करें इसको लेकर बड़े पैमाने पर तयारी चल रही है इतना ही नहीं खुद राज़ो सुप्रीमो लालु प्रिशाद यादव जनता को संदेश देंगे अपने कारिकर्ता से बात करेंगे और आपको बता दे कि भव ये तर्यारी इस बार राज़त के तरफ से की जा रही है तो इ अलाल के लिए इतना ही ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहे है ड्यूस फोर नेशन के साथ नमस्कार